ब्रेकिंग का वक्त है, रविंद्र सिंह मैं आपके साथ उदयपुर की बड़ी खबर से breaking news से शुरुआत करते हैं। Paras Singhvi की स्वाभिमान रैली को Police ने रोक दिया है। दरअसल समर्थकों को जगदीश मंदिर जाने से पहले रोका गया है Police की तरफ से। Police ने Paras Singhvi और कुछ समर्थकों को जाने के लिए मंदिर में इजाजत दी है। Police ने लाउड स्पीकर जब्त कर लिया है। आचार संहिता के चलते Police ने कदम उठाया, यानी Police का काम है आचार संहिता सही से लागू हो और Police ने उसी दिशा में कहा जा रहा है कि काम किया है। समर्थकों और Police में इस बीच गहमागहमी भी हो गई। ताराचंद जैन को टिकट देने के बाद ही ये विरोध लगातार बढ़ रहा है। तो उदयपुर की इस बड़ी खबर को आपको बताते हुए Paras Singhvi की तरफ से स्वाभिमान रैली निकाली जा रही थी और Police ने उसको बीच में रोका। दरअसल समर्थकों को जगदीश मंदिर जाने से पहले Police की तरफ से रोका गया है। Police ने Paras Singhvi और कुछ समर्थकों को ही मंदिर में जाने दिया। Police ने उनसे लाउड स्पीकर जब्त कर लिए हैं। आचार संहिता के चलते Police ने यह कदम उठाया है। और इस बीच देखिए कुछ गहमा गहमी भी हो गई यहां पर समर्थकों और Police के बीच में। और कहा यह जा रहा है कि ताराचंद जैन को टिकट देने के बाद ही लगातार विरोध हो रहा है। कपिल श्रीमाली से बात करते हैं, उदयपुर संवाददाता हमारे साथ जुड़ चुके हैं। कपिल, अभी क्या स्थिति है?
हाँ, देखिए, ताराचंद जैन को जब से टिकट मिला है उसके बाद में लगातार उदयपुर में बगावत काफी तेज हो चुकी है, क्योंकि ताराचंद जैन वो नाम था जो कि पैनल में नहीं था, उसके बावजूद ताराचंद जैन का टिकट भारतीय जनता पार्टी ने फाइनल कर दिया। और Paras Singhvi जो कि प्रबल दावेदार थे, इसके अलावा रविंद्र श्रीमाली, प्रमोद सामर प्रबल दावेदार थे, लेकिन Paras Singhvi ने खुलकर बगावत की और इस बगावत के दौरान Paras Singhvi ने ये स्पष्ट कर दिया कि ताराचंद जैन ने पिछले एक दशक से लगातार भारतीय जनता पार्टी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है और ऐसे व्यक्ति को टिकट देना कतई स्वीकार नहीं किया जाएगा। इसी के चलते स्वाभिमान रैली निकाली जा रही थी। जगदीश चौक के समीप जैसे ही ये रैली पहुंची, क्योंकि आचार संहिता लगी हुई है, बिना परमिशन लाउड स्पीकर बजाना और इतनी भीड़ इकट्ठा करना मना है, तो ऐसे में Police ने रैली को रोक दिया। रोकने के बाद में लाउड स्पीकर जब्त कर लिया और हल्का बल प्रयोग किया, क्योंकि कुछ लोग काफी आक्रोशित हो गए थे। लेकिन फिर कुछ लोगों को मंदिर में जाने दिया, मंदिर में दर्शन करने दिया गया और अभी शांति जो है वो बनी हुई है। दूसरा, Paras Singhvi का मानना था कि भगवान जगदीश के दर्शन करने के साथ ही वे ये मन्नत मांगेंगे कि भाजपा आला कमान को सद्बुद्धि दे और पार्टी के विरोधी काम करने वाले को टिकट दिया गया उसका टिकट बदला जाए और पार्टी के कार्यकर्ता को टिकट मिले। जी।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका कपिल श्रीमाली, इस खबर पर अपडेट देने के लिए शुक्रिया। तो ताराचंद जैन को टिकट देने के विरोध में Paras Singhvi की तरफ से स्वाभिमान रैली निकाली गई और इस दौरान Police ने चुनाव आचार संहिता का हवाला देते हुए इस रैली को रोका और फिर जो लाउड स्पीकर थे वो जब्त किए और कुछ लोगों को जो इनकी इच्छा थी इस रैली में शामिल लोगों की, उनमें से कुछ ही लोगों को मंदिर में जाने दिया गया।